प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा एक के हिंदी विशय के बारी में पाठ दो पाठ का नाम आम वाला आया स्वर्ग्यान बड़ा आ पुस्तक व्रिहदा हिंदी पाठ माला स्वर्ग्यान स्वर्ग्यान हिंदी वर्ड माला का दूसरा अक्षर होता है स्वर्ग्यान एक दीर्ग्यान है इसे दीर्ग्यान इसलिए कहते हैं क्योंकि इसे बोलने में अधिक समय लगता है इसके पहले हमने जो पढ़ा था छोटा आ तो उसे बोलने में कम समय लगता है लेकिन आ जैसे की काला, बादल तो इसे बोलने में हमें थोड़ा सा अधिक समय लगता है इसलिए इसे दीद स्वर कहते है स्वर आ से बनने वाले शब्दों में आ की मात्रा अर्थात एक खड़ी पाई का प्रयोग किया जाता है आईए इसे बनने वाले कुछ शब्दों के बारे में जानते हैं आ की मात्रा एक खड़ी पाई किसी भी वियंजन के आगे लगा कर बनाते हैं जैसे अनार, अ-न, न में बड़ा की मात्रा ना, र, अनार, आम, बड़ा आ, म, आम अचार, अ, च, च में बड़ा की मात्रा, र, अचार, और आग, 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 इस तरीके से हम बड़ा आ की मात्रा को प्रयोग करके शब्द बनाते हैं आईए बड़ा आ की मात्रा से बनने वाले और भी शब्दों के बारे में जानते हैं, एक कविता की माध्यम से शीर्षक है आम वाला आया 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 आम वाला आया आम लाया आम लाया हरा आम लाल आम आठ आम लाया चार आम इधर रख चार आम उधर रख आम काट कर खा इसमें जितने भी शब्द बने हैं वो सभी बड़ी आ की मात्रा लगा करके बनाए गए हैं दूसरी काविता भी है बादल आया बादल आया बादल आया काला काला बादल आया जल बर्सा जम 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 नाच उठामन चम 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 इसमें भी बड़ा आकी मात्रा से बने हुए शब्दु का प्रेयोग हुआ है इनका आप अभ्यास करिएगा